नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज हम लोग इस वीडियो की मदद से विद्यालय संचालन से संबंधित आवश्यक दिशा निर्देश के बारे में जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। यदि आप विद्यालय प्रधान हैं अर्थात प्रधानाध्यापक हैं तो आपको यह जानकारी अवश्य होनी चाहिए और इसके साथ साथ आप अपने सहायक शिक्षक की मदद से वह जो दिशा निर्देश है उस दिशा निर्देश को सही से आसानी से क्रियान्वित कर सकते हैं। वह कौन सा दिशा निर्देश है शिक्षा विभाग के द्वारा जारी की गई है, इसकी जानकारी हम लोग इस बोर्ड पे आकर समझने का प्रयास करते हैं। तो इसमें 10 पार्ट्स में उस दिशा निर्देश को संक्षेप में मैं लिखकर यहाँ रखा हूँ, उसे एक एक कर हम लोग समझते हैं। तो पहला इसका है कि चेतना सत्र में दैनिक समाचार पत्र का वाचन, यानी कि जब चेतना सत्र प्रारंभ की जाएगी तो उस समय प्रार्थना के साथ साथ अन्य क्रियाकलाप को कराते हुए दैनिक समाचार पत्र, यानी कि उस दिन का समाचार पत्र में क्या मुख्य बातें अंकित की गई है जो कि बच्चों को जानने लायक है, बच्चों के हित की है, तो उसका वाचन किया जाना है शिक्षकों के द्वारा। और इसके साथ साथ यदि बच्चे भी पढ़ सकते हैं तो उस समाचार को पढ़ करके उस चेतना सत्र के दौरान में सुना सकते हैं अन्य बच्चों को। और इसके साथ एक से बीस तक का भी पहाड़ा चेतना सत्र में ही किया जाएगा और यह कक्षा एक से कक्षा पाँच तक के लिए निर्धारित है। उसके बाद भारत एवं बिहार का नक्शा, भारत का जो मैप है, भारत का जो मानचित्र है और इसके साथ साथ जो बिहार का मानचित्र है, उस मानचित्र के बारे में, उस नक्शे के बारे में पूरी व्याख्यान देनी है शिक्षकों द्वारा और यह कक्षा छः से बारह तक के लिए संचालित होगा। उसके बाद दूसरा इसका पॉइंट है, बरामदे में जिला स्तरीय पदाधिकारी का नाम और उनका मोबाइल नंबर भी दर्ज होना चाहिए। पेंट की सहायता से बरामदे में उनका नाम, उसके साथ साथ उसका मोबाइल नंबर भी लिखा होना चाहिए। जिला स्तरीय पदाधिकारी में जिला पदाधिकारी, जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी, उसके बाद थाना प्रभारी, प्रखंड स्तरीय ले लें तो उसमें से जो प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी होते हैं उसका भी नाम और मोबाइल नंबर अंकित होना चाहिए। फिर तीसरा इसका पॉइंट है, सभी शिक्षकों का छः से सात घंटी का विवरणी होना चाहिए। यानी कि प्रत्येक शिक्षकों का, जितने शिक्षक हैं प्रत्येक अलग-अलग शिक्षकों के लिए छः से सात घंटी भी होनी चाहिए और उसकी विवरणी, उसका पूरा डिटेल, उसका पूरा ब्यौरा लिखा होना चाहिए। उसके बाद चौथा इसका पॉइंट है छात्रों उपस्थिति, यानी कि छात्र की उपस्थिति यदि कम हो रही है, नामांकन के अनुकूल यदि छात्र की उपस्थिति कम हो रही है तो संबंधित वर्ग के शिक्षक, यानी कि उस वर्ग के यदि पहली कक्षा में छात्रों की उपस्थिति कम हो रही है तो उस वर्ग के जो शिक्षक हैं उसे पोषक क्षेत्र में जाकर उनके माता पिता या तो फिर अभिभावक से पता लगाना है और उसका मोबाइल नंबर लेना है और पूछना है, उसका कारण भी स्पष्ट रूप से पूछ करके आना है पंजी में लिख करके कि वह बच्चे क्यों नहीं विद्यालय आ रहे हैं।
उसके बाद इसका पांचवा पॉइंट इस प्रकार से है कि प्रत्येक विद्यालय में एकेडमिक कैलेंडर भी होना चाहिए। विद्यालय का जो पठन पाठन का कार्य है उसके लिए एकेडमिक कैलेंडर का होना ज़रूरी है, इसलिए प्रत्येक विद्यालय में इसकी आवश्यकता है। उसके बाद छठा इसका पॉइंट है कि क्लास रूटीन, यानी कि वर्ग का जो कक्षा संचालन किया जाता है उसके लिए क्या प्रोसेस है पठन पाठन के लिए, तो उसका रूटीन होना भी ज़रूरी है। फिर सातवां इसका पॉइंट है कि पाठ्य योजना यानी कि लेसन प्लान और पाठ टीका ले, लेसन कमेंट का संधारण प्रतिदिन होना चाहिए। यानी कि किस प्रकार से बच्चों को उसकी जो दिनचर्या है पढ़ाई की, उसका सिलेबस किस प्रकार से, उसका पाठ्यक्रम किस प्रकार से पूरा होगा, तो उसे पूरा करने का एक ही उपाय है, एक ही साधन है कि पाठ्य योजना बनाएं और उस योजना के आधार पर आप पाठ टीका किस प्रकार से बनाएंगे और उसमें उस बच्चों का उद्देश्य की पूर्ति किस प्रकार से होगा और अंततः उस पर प्रश्नों का समाधान भी किया जाना है। तो सारी बातें पाठ टीका में संधारित होनी चाहिए और इस आधार पे बच्चों का पठन पाठन सुचारू रूप से किया जाना चाहिए। उसके बाद आठवां पॉइंट इसका है कि प्रत्येक महीना में वीएसएस तथा टीपीएम यानी कि टीचर पेरेंट्स मीटिंग की भी होनी चाहिए। प्रत्येक महीना में यानी कि अंतिम जो शनिवार होता है, तीसरे शनिवार को विद्यालय शिक्षा समिति की बैठक ही होती है और उसके बाद अंतिम जो चौथे शनिवार होता है उस शनिवार को शिक्षक अभिभावक बैठक होनी चाहिए और यह प्रत्येक महीना में एक रूटीन के तहत होनी चाहिए। यह आठवां पॉइंट था कि प्रत्येक महीना में वीएसएस का बैठक और प्रत्येक महीना में यानी कि उसी महीना में शिक्षक अभिभावक बैठक भी होना चाहिए। उसके बाद नौवां पॉइंट है कि प्रति माह प्रत्येक वर्ग में सभी बच्चों का यूनिट टेस्ट का संचालन होना चाहिए और वैसे बच्चे यदि जिसका 40% से कम मार्क्स आता है, यानी कि 40% से यदि कम नंबर आता है, तो उन बच्चों का रेमेडियल टीचिंग यानी कि उपचारात्मक शिक्षण के आधार पर उन बच्चों को फिर 40% से जो रिमार्क्स ज़्यादा आना चाहिए उसके, उसका प्रयास करना चाहिए। फिर इसका अंतिम पॉइंट दसवां पॉइंट है कि विद्यालय में छात्र छात्राओं का नियमित एवं ससमय उपस्थित होना जरूरी है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम लोग विद्यालय संचालन से संबंधित क्या दिशा निर्देश जारी की गई थी और यह दिशा निर्देश पहले से ही चलता आ रहा है, सिर्फ इसको एक रिमाइंड के तौर पे जारी किया गया है, जिसमें हम लोग 10 दिशा निर्देश के बारे में अध्ययन किए और भी अन्य प्रकार के भी दिशा निर्देश जारी किए जाते हैं समय समय पे। तो बस आज के वीडियो में हम लोग इतनी ही जानकारी प्राप्त करने के लिए उपस्थित थे। Thanks for watching, good bye.